दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे YouTube channel Mahan sir में। हाँ दोस्तों, हम Geography पढ़ रहे थे और Geography में हमने काफ़ी चीज़ें पढ़ ली थी, जिसमें हमने जो भारत का भौतिक विभाजन था वो पूरा का पूरा कंप्लीट पढ़ लिया था। आज हम इंडिया का जो river system है ना, भारत का जो नदी तंत्र है, उसको हम पढ़ने वाले हैं। और इसको पढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि हमारी इतिहास की क्लासें ऑलरेडी कंप्लीट हैं, आप उनको चाहें तो देख सकते हैं। बहुत ही स्ट्रक्चर्ड वे में हमने क्लास बनाई है, उसकी इकहत्तर क्लासों में हमने पूरा का पूरा हिस्ट्री कवर कराया है और बहुत बेहतरीन लेवल से कवर कराया है। और उसकी मैराथन्स भी हमने डाल दिए हैं, चाहे आप मैराथन को देख लें, चाहे आप वो इकहत्तर क्लासों को देख लें, सेम डाटा सेम कंटेंट और सेम कॉन्सेप्ट आपको मिलेगा। और हमारी पॉलिटी की भी क्लास चल रही है, तो पॉलिटी की भी क्लास बहुत स्ट्रक्चर्ड वे में आपकी पड़ी हुई है, वो भी आप देखिए। और ये तो आपकी चल ही रही हैं Geography की भी, तो इनको भी देखिए। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत बहुत अच्छी क्लासें आने वाली हैं। तो पढ़ने वाले हैं हम आज क्या है, भारत का नदी तंत्र। भारत का नदी तंत्र बोले तो Indian river system. अब Indian river system को हम पढ़ते हैं तो जब हम इसको पढ़ते हैं तो हम इसको दो कैटेगरी में पढ़ते हैं। भारत की जो नदियां हैं ना, एक तो हम उत्तर भारत की नदियां पढ़ते हैं, एक हम दक्षिण भारत की नदियां पढ़ते हैं। तो दो तो कैटेगरी आपकी ये हो गई, और जो ये दो कैटेगरी हुई इनमें भी आपकी एक कैटेगरी और बनती है। तो सबसे पहले तो इन्हीं को देख लेते हैं। जो भारत का जो river system है, नदी तंत्र है ना, भारत का नदी तंत्र, इसको देखिए। यहाँ पे हम क्या पढ़ेंगे, एक पहली साइड में हम पढ़ेंगे हिमालयी नदियाँ, जो कि हमारी क्या है, उत्तर भारत की नदियाँ हैं। और दूसरी हमारी क्या है, पेनिनसुलर आपकी जो रिवर्स हैं उनके बारे में पढ़ेंगे, प्रायद्वीपीय नदियाँ हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। अब जो हिमालयी नदियां हैं उनको उत्तर भारत की नदियां भी कहा जाता है। और इनका जो जल का स्रोत है, तो ये कहाँ से जल आता है इनका, इनका हिमनद से आता है। जो आपने ग्लेशियर्स वगैरह पढ़ रखे हैं ना, हिमाचल प्रदेश में, आपका उत्तराखंड में, और जो भी आपके ग्लेशियर्स हैं लद्दाख वगैरह में, तो वहाँ पे ये क्या है, उन्हीं से ये जल आता है। और ये वर्ष भर प्रवाहित होती रहती हैं, क्योंकि हिमनद वर्ष भर पिघलते रहते हैं। और इनमें जो नदियाँ हमारी आती हैं वो Sindhu है, गंगा है, Brahmaputra है, ये नदियाँ आती हैं। ये कभी भी ऐसी नदियाँ, ये मतलब हर मौसम में बहती रहती हैं, कभी भी ये नदियाँ सूखती नहीं हैं। और ये जो प्रायद्वीपीय भारत की नदी है ना, ये पेनिनसुलर जो रिवर्स है ना, ये दक्षिण भारत की जो नदियाँ हैं ना, इनका जो जल का स्रोत है वो वर्षा है। ये इनके लिए कोई हिमनद, कोई ग्लेशियर कुछ भी नहीं है, ये वर्षा के ऊपर डिपेंड करती हैं। वर्षा होती है तो ये नदियाँ चलती हैं, वर्षा नहीं होती है तो ये नदियाँ सूख भी जाती हैं।
और ये वर्ष भर प्रवाहित नहीं होती हैं। अब इन नदियों में दो कैटेगरी हैं, एक तो अरब सागर वाली नदियाँ, एक आपकी क्या है बे ऑफ बंगाल वाली। अभी अरब सागर वाली और बे ऑफ बंगाल वाली सर क्या होता है, कुछ नदियाँ ऐसी हैं जो अरब सागर में अपना जल गिराती हैं और कुछ नदियाँ ऐसी हैं जो बे ऑफ बंगाल में अपना जल गिराती हैं। तो ये आपकी दामोदर, स्वर्णरेखा, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, बेम्बा, बैगई, ये नदियाँ हैं। और यहाँ पे लूनी, साबरमती, माही, नर्मदा, ताप्ती, ज्वारी, मांडवी, पेरियार, भरतपुझा, ये नदियाँ आपकी इधर हैं। अब हम शुरुआत कहाँ से करेंगे, हम यहाँ से करेंगे। हम यहाँ वाली ये नदियाँ पहले पढ़ेंगे और इसमें भी हम सबसे पहले Sindhu पढ़ेंगे, उसके बाद हम गंगा पढ़ेंगे, उसके बाद हम Brahmaputra पढ़ेंगे। तो बढ़ते हैं हम सबसे पहले आज जो हम पढ़ेंगे वो सिर्फ और सिर्फ किसको पढ़ेंगे, इसको पढ़ेंगे, सिर्फ Sindhu को, क्योंकि Sindhu का बहुत बड़ा अपना एक वो है, तो Sindhu को पढ़ेंगे। अब यहाँ पे आते हैं हम हिमालयी नदियाँ जब हम पढ़ते हैं तो हिमालयी नदियों में हमारी क्या है, Sindhu है, गंगा है, Brahmaputra है। इन तीनों में से हम सबसे पहले किसको स्टार्ट करेंगे, Sindhu को। अब Sindhu नदी को हम पढ़ रहे हैं तो एक एक पॉइंट को बड़े अच्छे से समझने की कोशिश करना, क्योंकि एक भी पॉइंट अगर आपने मिस किया आप एग्जाम में स्ट्रगल करोगे, आप फंसोगे और मुझे दोष दोगे, अपने आप को दोष दोगे कि सर ने पढ़ाया नहीं था या कुछ भी। तो कोई भी चीज़ है आप उसको बड़े ध्यान से देखिए, एक एक फैक्ट बहुत, जिसमें जो भी लिखा है ना, ये जो भी कलरिंग जो भी लिखा है, ये मतलब कोई फालतू का नहीं है, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट ही इसमें लाता हूँ मैं। अब इसकी जो लंबाई है ना दोस्तों, वो अट्ठाईस सौ अट्ठाईस किलोमीटर है। कितनी लंबाई है दोस्त? अट्ठाईस सौ अट्ठाईस किलोमीटर, अट्ठाईस सौ अस्सी किलोमीटर इसकी क्या है लंबाई है। ये इतनी लंबी नदी है अट्ठाईस सौ अस्सी किलोमीटर, यानी कि अगर ये देखा जाए तो भारत की सबसे लंबी नदी है। लेकिन ये पूरी तरीके से भारत में तो नहीं बहती है, इसलिए भारत की सबसे लंबी नदी नहीं कहलाएगी। तो इसका विस्तार देख लेते हैं कहाँ कहाँ बहती है। ये चाइना से स्टार्ट होती है, आपके जो पड़ोस का दिन वो देश है ना चीन, तो वहाँ से स्टार्ट होती है। वहाँ से आपकी इंडिया में एंट्री करती है। इंडिया में एंट्री करने के बाद आपकी कहाँ पे जाती है, पाकिस्तान में। पाकिस्तान से फिर निकल के अरब सागर में गिर जाती है। तो ये कहाँ से कहाँ जाती है आपको समझ आया होगा। चाइना से निकल के आपकी कहाँ, इंडिया, इंडिया से पाकिस्तान, पाकिस्तान से अरब सागर जाती है सीधे। अब इसका उद्गम एक बार देख लेते हैं कहाँ से होता है। ये उद्गम होता है, ये बहुत पूछे जाते हैं, बोखरचू हिमनद। तो बोखरचू हिमनद आपका चेमा युंगडुम हिमनद भी इसको कहते हैं, या बोखरचू लिखा मिलेगा आपको, या फिर आपको चेमा युंगडुम मिलेगा। और ये कहाँ पे, कैलाश पर्वत में। कैलाश पर्वत में भी कहाँ पे, मानसरोवर झील के पास। तो ये पॉइंट आपको पता होने चाहिए, मानसरोवर झील, कैलाश पर्वत, चेमा युंगडुम और आपका बोखरचू। और भारत में ये कहाँ से प्रवेश करती है, लद्दाख से ये प्रवेश करती है। जब ये वहाँ से निकलती है चाइना से, तो चाइना से जब भारत में एंट्री लेती है तो लद्दाख में पहुँचती है। लद्दाख में एक जगह है उसका नाम है दमचौक, तो ये दमचौक वाली जगह से प्रवेश करती है।
और लद्दाख और जास्कर के बीच में बहती है। किसके बीच में बहती है? लद्दाख और जास्कर के बीच में। जब हमने ये हिमालय पर्वत पढ़े थे, लद्दाख और जास्कर को पढ़ा था, तब भी हमने बात की थी कि Sindhu नदी लद्दाख और जास्कर के बीच बहती है, हमने आपको बताया था। और हमने आपको ये भी बताया था कि जो जास्कर श्रेणी है वो लद्दाख और पीर पंजाल के बीच में है, हमने ये भी आपको बताया था। अगर आपने पढ़ा होगा तो आपको ध्यान होगा, नहीं ध्यान होगा तो अभी तो आपने सुन ही लिया ना, अब आप ध्यान रखिए। भारत में उत्तर पश्चिम में बहते हुए, और ये भारत के उत्तर पश्चिम में बहते हुए, भारत के उत्तर पश्चिम में बहते हुए भारत के चिल्लास नामक स्थान से बाहर निकलती है। उत्तर पश्चिम मतलब अभी दिखाऊंगा उत्तर पश्चिम कैसे बहती है, अभी आपको दिखाऊंगा मैं नदी कैसे बह रही है उत्तर और पश्चिम में। और ये भारत से जब बाहर निकलती है, देखिए एंट्री कहाँ से लेती है भारत में, दमचौक से लेती है लद्दाख में। निकलती कहाँ से, ये चिल्लास नामक एक स्थान आपका पड़ता है, और ये आपका कहाँ पे पड़ता है अभी मैं आपको दिखाऊंगा कहाँ पे पड़ता है। तो चिल्लास नामक स्थान एक पड़ता है, वहाँ से ये क्या है भारत से बाहर निकल जाती है। और लद्दाख का जो लेह शहर है ना, जो आपने लद्दाख में दो शहर हैं, एक तो लद्दाख खुद है, एक लेह है। तो लेह शहर जो है ना वो Sindhu नदी के दाएं तट पे स्थित है। अभी आपको दिखाऊंगा दायां तट कौन सा है, दायां तट कैसा होता है। जैसे कि Sindhu नदी आपकी ऐसे निकल के जाती है, तो लद्दाख आपका लेह इधर स्थित है और ये इधर को जा रही है, तो इसका दायां यही हुआ ना, तो यही हुआ, अभी आपको दिखाएंगे भी। तो ये दायां तट पे स्थित है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, Sindhu जल समझौता। जो Sindhu नदी जल समझौता 1960 में हुआ था, ये पाकिस्तान और इंडिया के बीच में हुआ था। इसमें एक्चुअल में हुआ क्या था, देखिए सर, इसमें क्या हुआ था, यहाँ पे जो नदियाँ हैं ना, Sindhu है, Sindhu की सहायक नदियाँ भी हैं, जैसे Sindhu की सहायक आपकी क्या है, झेलम है, चिनाब है, और आपकी क्या है रावी, ब्यास, सतलज, ये सब क्या है सहायक नदियाँ हैं। तो यहाँ पे समझौता हुआ था इंडिया और पाकिस्तान के बीच में। उस समय जो प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू थे और पाकिस्तान के जो उस समय के जो प्राइम मिनिस्टर थे, उनके बीच एक समझौता होता है। वो समझौता क्या होता है, जो ऊपर की, जैसे ये आपको मैं अभी एक मैप ही दिखा देता हूँ, फिर आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे आइए, फिर मैं इस समझौते को आपको बताता हूँ। ये आपकी क्या है, यहाँ से ये बोखर जो हिमनद है, यहाँ से आपकी ये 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 आपकी क्या है नदी निकल के आती है, यहाँ पे अरब सागर में मिल जाती है। कहाँ से निकली है, ये आपकी निकली है ये। अब यहाँ पे ये दमचौक वाला स्थान है, यहाँ से एंट्री लेती है भारत में, यहाँ से ये जाती है, और यहाँ पे आपका क्या है लेह शहर पड़ता है इसके दाएं तट पे, और ये यहाँ से आपकी यहाँ पर आपकी क्या है बाहर निकल जाती है। ये कहाँ पे, ये आपका जम्मू कश्मीर वाले एरिया से ये बाहर निकलती है, चिल्लास नामक स्थान से बाहर निकल जाती है। अब ये इस तरह से यहाँ पे आती है, तो ये सारी की सारी इसकी क्या है सहायक नदियाँ हैं, जैसे कि ये झेलम है आपकी, ये आपकी क्या है चिनाब है, और ये आपकी क्या है रावी है, और ये आपकी क्या है सतलज है, और यहाँ पे एक नदी ब्यास थी। तो ब्यास आपकी ये वाली नदी है जो कि आपकी किस में मिल जाती है, झेलम में मिल जाती है। तो ये सारी नदियाँ क्या हैं, इसकी सहायक नदियाँ हैं। तो जो ऊपर की आपकी तीन नदियाँ थीं, एक आपकी क्या थी, Sindhu थी, एक आपकी क्या थी, झेलम थी, एक आपकी क्या थी, चिनाब थी। ये तीनों नदियाँ जो थीं ये पाकिस्तान के एरिया में तो लगती थीं, भारत में भी लगती हैं। तो इन तीन नदियों के बारे में क्या समझौता किया गया कि Sindhu, झेलम, चिनाब जो ऊपर की नदियां हैं उनका 80% पानी पाकिस्तान यूज करेगा और 20% पानी भारत यूज करेगा। अब जो नीचे की आपकी तीन नदियां बची जैसे कि रावी, ब्यास, सतलज, तो इनके बारे में बताया गया इनका 80% पानी पाकिस्तान वो भारत यूज करेगा और 20% पानी आपका पाकिस्तान यूज करेगा। तो यही समझौता इसमें एक्चुअल में हुआ था। अब एक बार और मैप आपको दिखाते हैं, ये वाले मैप में आपको और क्लियर आएगा। ये आपका क्या है, तिब्बत यानी कि चाइना वाला क्षेत्र है। यहाँ पे ये बोखरचू हिमनद है, मानसरोवर झील है, चेमा युंगडुंग जो भी है। यहाँ से ये नदी निकलती है और ये इस तरह से आपकी यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ पे जाती है। अब देखिए यहाँ पे समझने की कोशिश की है, यहाँ पे ये है दमचौक, यहाँ से स्टार्टिंग होती है। यहाँ पे आपका क्या है, लेह शहर है। और ये लेह क्या है, इधर को ये जा रही है तो उत्तर पश्चिम में जाए, देखिए ये उधर उत्तर भी है और इधर पश्चिम भी है, तो ये उत्तर पश्चिम में बहती है सर, बहती है और यहाँ से निकलती है। यहाँ पे ये जम्मू कश्मीर वाला जो एरिया है यहाँ से निकलती है, जम्मू कश्मीर के चिल्लास से। अब देखिए ये आपकी क्या है, झेलम नदी है, ठीक है सर, ये भी पाकिस्तान में पड़ रही है। ये आपकी चिनाब नदी है, ये भी पाकिस्तान में। तो ये Sindhu सतलज, Sindhu झेलम चिनाब, Sindhu झेलम चिनाब, इनका 80% आपको दे दिया गया था पाकिस्तान को। बची आपकी ये रावी और ये आपकी ब्यास और ये आपकी सतलज, इनका 80% आपको इंडिया को दे दिया गया। अब ये देखिए ये सतलज नदी भी आपकी यहीं से निकल रही है, सतलज नदी ये वाली आपकी निकल रही है और ब्यास नदी आपकी ये वाली सतलज में यहीं पे मिल जा रही है। तो सतलज नदी जो है ये किस, ब्यास नदी जो है ये किस में मिल जाती है, सतलज में मिल जा रही है। आपको मैप से भी दिख रहा होगा, देखिए मैप में बहुत क्लियर और क्रिस्टल दिख रहा है। ये आपकी क्या है, Sindhu नदी, और ये आपकी क्या है, झेलम। झेलम किस में मिल गई, ये आपकी चिनाब वाली नदी में मिल गई। और चिनाब नदी में आपकी एक नदी आती है, ये रावी, इसमें मिल जाती है। अब ये आगे को बढ़ती है, आगे को आती है, तो ये आपकी सतलज है और सतलज में यहाँ पे ब्यास मिल गई। अब ये सतलज और ब्यास एक हो गई और एक होके ये आपकी यहाँ पे मिली आके, और जहाँ पे ये मिलती हैं ये वाले पॉइंट पे, ये जो पॉइंट है ना, यहाँ पे जब ये मिलती हैं इसको क्या कहते हैं, पंचनद कहते हैं, क्योंकि ये पांच नदियों का मिलान बिंदु है, यहाँ पे पंचनद बोला जाता है। अब जब ये पंचनद मिलके आपका यहाँ पे ये पांचों नदियाँ यहाँ पे आके यहाँ पे गिर जाती हैं ना अरब सागर में, तो ये मिठानकोट बोला जाता है। क्या बोला जाता है, मिठानकोट। आगे पढ़ते हैं और आगे बताते हैं।
अब देखिए यहाँ पे Sindhu की सहायक नदियाँ, जो Sindhu की सहायक नदियाँ हैं इनको अब पढ़ते हैं। इनको पढ़ेंगे तभी समझेंगे। जो अभी हमने देखी ना, झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सतलज, ये क्या है? Sindhu की सहायक नदियाँ ही तो हैं। और ये नदियाँ क्या बनाती हैं? पंचनद बनाती हैं। अब इसमें देखिए इनकी लंबाई चौड़ाई सब दी गई है। सबसे क्या है, ऊपर झेलम है, झेलम की 725 किलोमीटर लंबाई है, चिनाब की 1800 किलोमीटर लंबाई है, रावी 720, ब्यास 470 और सतलज 1450। और ये आपस में इनका जो मिलन बिंदु है वही पंचनद कहलाता है। और ये कहाँ पे? पंजाब में पड़ता है। जहाँ पे ये पांचों नदियाँ मिलती हैं वो बिंदु पंचनद कहलाता है। और ये पांचों नदियाँ कहाँ पे मिलती हैं? ये पांचों नदियाँ आपकी पंजाब में मिलती हैं। और ये मैंने अभी आपको दिखाया था, ये आपकी यहाँ पे मिल रही हैं, यहाँ पे। और ये कौन सा पंजाब है सर? ये सर पाकिस्तान वाला पंजाब है, तो वहाँ पे ये पंचनद कहलाता है सर। अब आगे बढ़ते हैं, जब क्या बोलता हूँ, जब ये उसमें गिरती हैं ना अरब सागर में, जब ये अरब सागर में गिरती हैं तो अरब सागर में जब पाकिस्तान वाले एरिया में जब ये Sindhu से मिलती हैं, जब ये पांचों नदियाँ Sindhu से मिलती हैं, इन पांचों नदियों का मिलान जो Sindhu से में होता है ना, वो पाकिस्तान के मिठानकोट में होता है। कहाँ पे होता है? जहाँ ये नदियाँ Sindhu नदी से मिलती हैं, Sindhu नदी में मिलती हैं, तो उसे क्या कहते हैं? मिठानकोट कहते हैं। अब दाएं हाथ की आपकी सहायक नदियाँ आपकी क्या है? सियोक है, गिलगिट है, जास्कर है, हुंजा है, नुब्रा है। तो ये आपकी क्या है? दाएं हाथ की सहायक नदियाँ हैं। Sindhu की सहायक नदियाँ हैं, दाएं हाथ की सहायक नदियाँ हैं। अब हम इनको पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो इनको तो हमको पढ़ना नहीं है, इनको सिर्फ याद रखना है। सियोक, गिलगिट, जास्कर, हुंजा, नुब्रा, ये आपको याद रखना है। और ये जो है इनके बारे में हमको डिटेल में पढ़ना है, तो इनके बारे में पढ़ते हैं। ये आपकी पहली नदी है, आपकी कौन सी है? झेलम है। झेलम को हम पढ़ते हैं। झेलम का नाम क्या है दोस्तों? हमने हिस्ट्री में पढ़ा था, इसका नाम वितस्ता भी होता है सर। तो यहाँ पर भी सर क्या इसका नाम लिख के लाए हो? सर बिल्कुल लेके आए हैं। तो झेलम को पढ़ते हैं। झेलम की जो लंबाई है दोस्त वो 725 किलोमीटर है। बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इनकी लंबाई से इनका ये पता लगेगा कि सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो आपको ये पता लगेगा सबसे लंबी आपकी कौन सी है, चिनाब है। तो ये 725 किलोमीटर लंबी है और इसका पुराना नाम वितस्ता है सर। हाँ सर ये तो पता है, हमें भी आपने इतिहास में भी पढ़ाया था। अब इसका जो उद्गम होता है ना दोस्त, उद्गम इसका होता है बेरीनाग झील से। कहाँ पे है सर ये? ये सर जम्मू कश्मीर में है बेरीनाग झील, और पीर पंजाल श्रेणी में पड़ती है। तो बेरीनाग से आपका इसका क्या होता है, स्टार्टिंग होता है किसका, झेलम का उद्गम होता है। और ये पंज, पीर पंजाल श्रेणी में पड़ती है, जम्मू कश्मीर में पड़ती है। श्रीनगर के निकट बुलर झील से ये बहती है। और श्रीनगर जो जम्मू कश्मीर का ही एक पार्ट है, एक शहर है, तो वहाँ पे एक झील है, क्या है उसका नाम? बुलर झील। तो ये बुलर झील से होकर निकलती है, बुलर झील से बहकर जाती है। और ये इंडिया और पाकिस्तान की सीमा बनाती हुई जाती है, मतलब इंडिया और पाकिस्तान की सीमा बनाते हुए ये बहती है। कैसे सर बहती है?
इंडिया और पाकिस्तान की सीमा बनाते हुए बहती है। ये वाली जो है यहाँ पे ये ये इंडिया पाकिस्तान की सीमा बनाते हुए बहती है। हालांकि सीमा तो आपकी इंडिया की यहाँ पे है, लेकिन ये जो बहती है ना तो इंडिया पाकिस्तान के एक विभाजन का काम करती है। जब ये इंडिया और पाकिस्तान में बह रही होती है तब की बात है। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, पाकिस्तान के झंग के निकट चिनाब में मिल जाती है। जहाँ पे चिनाब में मिलती है, देखिए ये चिनाब है आपकी, ये आपकी झेलम है, तो यहाँ पे ये मिलती है, तो झंग वाला स्थान है, पाकिस्तान का एक झंग स्थान है। झेलम नदी श्रीनगर में, झेलम नदी क्या है, झेलम नदी के किनारे पर ही क्या है, श्रीनगर है। और यहाँ पे एक परियोजना है जिसको तुलबुल परियोजना कहते हैं, क्योंकि हम बांध वगैरह पढ़ते हैं ना, तो उसमें ये झेलम नदी पे आपका क्या है, तुलबुल परियोजना आपकी कहाँ पे, झेलम नदी पे। तो ये आपको याद रखना है कहाँ पे झेलम नदी है। बहुत अच्छे से सर आगे बढ़ते हैं दोस्त, आगे बढ़ते हैं तो अब आगे देखते हैं इसके बाद चिनाब नदी। चिनाब नदी को पढ़ते हैं और चिनाब नदी की जो लंबाई है दोस्त वो 1800 किलोमीटर है। लेकिन सर क्या ये 1800 भारत में है? नहीं है, भारत में तो आपकी 1180 किलोमीटर है सर। अच्छा, बाकी कहाँ है? बाकी पाकिस्तान में है। तो 1800 किलोमीटर है जिसमें से 1180 आपकी कहाँ पे है, आपके इंडिया में है। इसका ही पुराना नाम सर अस्किनी है, इसी का पुराना नाम अस्किनी है, इसी को पुराना नाम अस्किनी कहते हैं। इसका उद्गम कहाँ से होता है सर? बड़ा लाचला दर्रा, हिमाचल प्रदेश में हमने पढ़ा था ना, हिमाचल पर बड़ी छिपकली रहती है, तो बड़ा लाचला, शिपकिला और रोहतांग दर्रा ये कहाँ थे? हिमाचल प्रदेश में थे। तो ये बड़ा हिमाचल दर्रे से निकलती है और ये दो नदियों के मिलने से बनती है, एक चंद्र और भागा नदियां हैं, तो इनके मिलने से ये बनती है। ये हिमाचल प्रदेश के तांडी में, हिमाचल प्रदेश के तांडी में मिलती हैं। कौन? चंद्र और भागा। इसीलिए हिमाचल में इनको चंद्रभागा के नाम से जाना जाता है। किसको? झेलम, चिनाब को। चिनाब को ही चंद्रभागा कहा जाता है। हालांकि चंद्र और भागा अलग अलग नदियां हैं, लेकिन चंद्र और भागा जब एक में मिलती हैं तभी ये क्या बनती हैं, चंद्रभागा कहलाती हैं, तभी इसका नाम चिनाब बनता है। और ये Sindhu की सबसे बड़ी सहायक नदी है। क्यों सर बड़ी क्यों है? क्योंकि ये 1800 किलोमीटर लंबी है सर, तो सबसे बड़ी होगी कि नहीं होगी? हाँ, ये तो बात सही है, सबसे बड़ी सहायक है, बिल्कुल सर। अब इस पर जो परियोजना बनी हुई है चिनाब पे, एक आपकी सलाल परियोजना है, दुलहस्ती परियोजना है, बगलीहार परियोजना है। तो ये परियोजना आपको याद रखना है, सलाल, बलहस्ती, दुलहस्ती, बगलीहार, ये आपको याद रखना है। अब देखिए यहाँ पे चिनाब नदी आपकी ये वाली आपकी क्या है, चिनाब नदी है। तो ये चिनाब नदी आपकी क्या है, उसके ऊपर आपकी झेलम है। देखिए सबसे ऊपर झेलम, सबसे ऊपर तो क्या आपकी Sindhu है, Sindhu के नीचे आपकी झेलम, झेलम है, उसके नीचे चिनाब है, उसके नीचे आपकी रावी है, रावी के नीचे ब्यास है, उसके नीचे सतलज है। तो ये एक क्रम लगा हुआ है। क्या आपसे ये भी ऑर्डर में भी पूछ सकता है कि Sindhu की सहायक नदियों का ऊपर से नीचे की तरफ क्रम बताइए, मतलब सबसे ऊपर कौन सी है, उसके नीचे, उसके नीचे, उसके नीचे, तो आपको क्या है, झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सतलज। क्या है, झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सतलज, ये आपको पता होना चाहिए। सर आगे बढ़े, हाँ सर आगे बढ़िए, ये तो हो गया। आगे बढ़ते हैं तो हम देखते हैं रावी नदी के बारे में पढ़ लेते हैं सर। रावी नदी सात सौ आपकी बीस किलोमीटर आपकी क्या है, लंबी है। रावी नदी की जो सर लंबाई है ना वो सात सौ बीस किलोमीटर है सर। अच्छा सर, इसका जो पुराना नाम है ना वो पुरुषणी और इरावती है। इसका पुराना नाम पुरुषणी और इरावती है। किसका सर, रावी का। रावी, अच्छा वही तो नहीं सर आपने हिस्ट्री में बताया था जो आपका पुरुषणी नदी के तट पे आपका युद्ध होता है, वो कहाँ पे आपने वैदिक काल में बात की थी। तो हाँ वही दशराग युद्ध जो हुआ था ना वो पुरुषनी नदी पे हुआ था, इसको रावी नदी अब कहते हैं। और ये जो है हिमाचल प्रदेश के रोहतांग दर्रे के पश्चिम से इसका क्या है, उद्गम होता है। इसका जो सर उद्गम होता है ना वो हिमाचल प्रदेश के जो रोहतांग दर्रा है ना उसके पश्चिम से होता है, मतलब बिल्कुल इधर से होता है, पश्चिम साइड से। कैसे सर, रोहतांग दर्रा मान लिया कि आपका ये आपका रोहतांग दर्रा है, तो यहाँ से नहीं बल्कि यहाँ से हो रहा है। तो ये रोहतांग दर्रे से आपकी निकलती है, रावी है तो रोहतांग से, रावी रोहतांग, रावी रोहतांग। और रावी नदी चंबा घाटी में प्रवाहित होती है सर। कहाँ पे, चंबा घाटी में प्रवाहित होती है, मतलब चंबा घाटी से निकल के जाती है ये। और ये पाकिस्तान में सराय Sindhu के पास चिनाब से मिल जाती है। ये पाकिस्तान में सराय Sindhu के पास चिनाब से मिल जाती है। ये रावी नदी किससे सर मिलती है? ये सर चिनाब से मिल जाती है। कहाँ पे? सराय Sindhu. कहाँ पे सर? पाकिस्तान में। तो पाकिस्तान में इसका मिलान होता है आपका चिनाब से। और इस पर जो परियोजना है वो चमेरा परियोजना है, थीन परियोजना है। और ये परियोजना जब हम पढ़ेंगे तो उसमें भी देखेंगे थीन परियोजना, चमेरा परियोजना रावी नदी पर ही है। ये दोनों की दोनों परियोजना आपकी कहाँ पे हैं? रावी नदी पे हैं। तो ये फैक्ट आपको पता होना चाहिए। और जो रावी नदी यानी कि ब्यास जो है, तो जो ब्यास नदी है सर, ब्यास, अब ये जो ब्यास नदी है ये 470 किलोमीटर, इसको भी पढ़ लेते हैं। ये 470 किलोमीटर इसकी क्या है, लंबाई है। इसका पुराना नाम सर क्या है? विपाशा है। ये तो हम उसमें पढ़ चुके हैं सर वैदिक काल में कि विपाशा है। हाँ सर, वही बताना पड़ता है कि आपका कभी भी कुछ भी कहीं से भी बन जाता है। उद्गम इसका सर कहाँ से होता है? ब्यास है तो ब्यास कुंड से इसका उद्गम करा दो सर। हाँ सर, ब्यास कुंड से ही करा देते हैं, इससे आपको भी थोड़ा याद करने में सहूलियत होगी। और रोहतांग दर्रे के पास से होती है ये भी सर। अच्छा, और ये हिमाचल प्रदेश के कुल्लू घाटी में प्रवाहित होती है। जो हिमाचल प्रदेश है उसका जो कुल्लू घाटी है ना, वहाँ से ये प्रवाहित होती है। हिमाचल प्रदेश के कुल्लू घाटी से प्रवाहित होती है।
ब्यास पाकिस्तान नहीं जाती है, ये हमने आपको मैप में भी दिखाया है। भारत में सतलज से मिलकर उसकी सहायक बन जाती है, उसी को आगे बढ़ाती है, उसी के लिए काम करती है, उसी को मतलब क्या है एक तरीके से प्रोफिलेट करती है, मतलब उसमें मिल जाती है, सीधी सीधी बात है। और ब्यास नदी पर पोंग डैम है। कौन सा डैम है sir? Pong dam. Pong dam कहाँ पे? ब्यास नदी पे है। तो पोंग डैम आप याद रखना, इसको मुझे कलर कर देना चाहिए था रेड से ताकि आपको ये दिखता, लेकिन नहीं हो पाया होगा, ध्यान नहीं रहता है कभी कभी। तो ये पोंग डैम कहाँ पे है सर? ब्यास नदी पे। ब्यास नदी धौलाधर श्रेणी में काती और लारगी में गार्ज का निर्माण करती है। ब्यास नदी धौलाधर श्रेणी में काती एवं लारगी में गार्ज का निर्माण करती है। ब्यास नदी सतलज के संगम पर हरिके बैराज डैम स्थित है। जो हरिके बैराज डैम है ना, वो आपका ब्यास और सतलज के संगम पे स्थित है। मतलब सर क्या हुआ इसका, सर समझा दीजिए एक बार। हरिके बैराज एक बांध है। हरिके बैराज बांध ब्यास और सतलज नदी जहाँ पे मिलती हैं वहीं पे ये डैम बनाया हुआ है, उन्हीं के संगम पे बनाया गया है। और भारत की सबसे लंबी नहर जो इंदिरा गांधी निकाली गई है ना, वो यहीं से निकाली गई है। भारत की सबसे लंबी नहर जो इंदिरा गांधी नहर निकाली गई है हिमाचल प्रदेश से, वो सर यहीं से निकाली गई है, हरिके बैराज से। क्योंकि हरिके बैराज पे डैम बना, डैम क्यों बनाते हैं? नहरों को निकालने के लिए। तो नहर निकाली गई है, कहाँ से निकाली गई है सर? ये भारत की सबसे लंबी नहर है इंदिरा गांधी नहर। तो ये कहाँ से? हरिके बैराज से। तो याद रखना सर। आगे बढ़ते हैं दोस्त, लास्ट नदी बची हुई है आज की सर, कौन सी है सर? सर सतलज बची हुई है। सतलज इसकी जो लंबाई है सर 1450 किलोमीटर है। क्या सच में? हाँ है तो सर सच में, लेकिन इंडिया में तो 1080 ही है। अच्छा ये भी है। अब सतलज का पुराना नाम सर क्या था? सतुद्री था। सतलज का पुराना नाम तो सतुद्री था। उद्गम सर कहाँ से होता है इसका? राकसताल झील से होता है सर, तिब्बत में होता है। ये देखिए यहाँ पे जो तिब्बत है ना, यहाँ से इसका सतलज से ये देखिए उद्गम हो रहा है। तो इसका उद्गम आप जरूर याद करना, कहाँ पे? राकसताल झील से होता है इसका सतलज का, तिब्बत कैलाश पर्वत वाले क्षेत्र से। और तिब्बत में इसको लांचेन खंबाब के नाम से जानते हैं। तिब्बत में इसे क्या बोलते हैं सर? लांचेन खंबाब। लांचेन खंबाब कहाँ बोलते हैं सर? तिब्बत में। तो ये आप याद रखना। ये भारत में शिपकिला दर्रे से प्रवेश करती है। भारत में कहाँ से प्रवेश करती है सर? शिपकिला दर्रे से। शिपकिला सर कहाँ पे? हिमाचल प्रदेश में। ये यहाँ पे प्रवेश करती है यहाँ पे। तो यहाँ पे ये क्या है? हिमाचल वाला एरिया है। और ये क्या है आपका? शिपकिला दर्रा है। तो शिपकिला से सतलज आप याद रखेंगे। और ये भारत में प्रवेश करने से पहले 400 किलोमीटर तक Sindhu के समानांतर बहती है। मतलब यहाँ से जब ये निकलती है ना तिब्बत से, तो भारत में जब तक पहुँचती है तब तक ये 400 किलोमीटर चल चुकी होती है आपका तिब्बत में ही। अच्छा सर ये भी है। और इस पे सर परियोजना बता दीजिए कौन कौन सी है सर। इस पे झाकरी परियोजना है, कोलडाम परियोजना है, भाखड़ा नांगल परियोजना है। तो ये सारी परियोजना सर इसी नदी पे तो हैं। भाखड़ा नांगल तो आपकी सतलज के लिए फेमस ही है, और झाकरी और कोलडाम भी आपकी यहीं पे है सतलज पे, तो ये तो आपको पता ही होना चाहिए था सर। और भाखड़ा नांगल जो बांध है उससे आपकी क्या है, एक नदी, एक एक झील निकली है, गोविंद सागर झील। और गोविंद सागर झील एक ऐसी है मानव निर्मित झील है, और ये कहाँ पे है, हिमाचल प्रदेश में है। लेकिन आपसे पूछा जाए सबसे बड़ी झील आपकी कौन सी है, तो सबसे बड़ी झील तो सर आपकी वही है, सबसे बड़ी नहर, सबसे बड़ी नहर कौन सी है आपकी, गांधी, गांधी इंदिरा गांधी आपकी क्या है, नहर है। जो अभी हमने आपको बताया था कि ये कहाँ से निकाली गई है इंदिरा गांधी, ये ब्यास और सतलज के संगम से निकाली गई है, हर के बैराज डैम पर। तो ये क्या थी आपकी नदियाँ थीं। और ये एक मैप है, इसको आप एक बार और देखेंगे तो आपका और कुछ जो भी मसाला बचा है क्लियर होने को वो भी सर आपका क्लियर हो जाएगा। सर क्या इससे बाकी क्लियर हो जाएगा? अरे सर कैसी बातें करते हैं आप, क्लियर नहीं होगा तो क्या हम फालतू में थोड़ा ना आपको पढ़ा रहे हैं ये सारी चीज़ें। देखिए कैसे क्लियर नहीं होता है। ये आपका क्या है, मानसरोवर, कैलाश पर्वत, चेमायुंगजुंग आपका क्या है, ये है। यहाँ से ये आपकी क्या है, सतलज है, Sindhu आपकी निकलती है, Sindhu. अब ये Sindhu की सहायक नदियाँ भी यहाँ पे, यहाँ पे देखिए नुब्रा है, शोक है, गिलगिट है, स्वात है, काबुल है, कुर्रम है, गोमल है और आपकी कुंदर है। ये सारी की सारी नदियाँ ही तो हैं सर। हाँ है तो नदियाँ ही सर। और ये आपकी क्या है, बेरीनाग झील से आपकी निकलती है सर। ये बेरीनाग झील से कौन सी निकलती है सर, झेलम निकलती है सर बेरीनाग झील से। अच्छा सर झेलम यहाँ से निकलती है, बिल्कुल सर। चिनाब आपकी यहाँ से निकलती है, रावी आपकी यहाँ से निकलती है। ये आपका क्या है, राकसताल आपका है, राकसताल से आपकी सतलज निकलती है। तो ये आप मैप एक बार खुद से भी एनालिसिस करेंगे आपको समझ आ जाएगा। तो आज की क्लास दोस्तों बताना कैसी लगी है। क्लास अगर अच्छी लगी है तो क्लास को लाइक करें और हमारे चैनल mahan sir को दोस्तों क्या कर लें, सब्सक्राइब कर लें, ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। और PDF के लिए लोग आप क्या करेंगे, आप लोग यहाँ पे PDF के लिए हमारा टेलीग्राम पे mahan sir नाम से क्या है चैनल है, उसको ज्वाइन करें, वहाँ पे आपको क्लास की PDF मिल जाएगी। और दोस्तों आपसे गुजारिश है कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मैं PDF आपके लिए जो फ्री PDF है ना, कंप्लीट PDF, उसके लिए बात कर रहा हूँ, उसके लिए जुगाड़ कर रहा हूँ। या तो फ्री दूंगा या फिर जो सौ रुपये की PDF आपकी पड़ रही है हिस्ट्री की, उसको पचास रुपये में कर दूंगा, ताकि आप आसानी से डाउनलोड कर पाएँ और मुझे भी थोड़ा बहुत वो मिलता रहे, ताकि मैं भी मोटिवेट रहूँ और मैं इस पर काम करता रहूँ। वरना मैं काम बंद कर सकता हूँ, क्योंकि मैं बहुत परेशान हो जाता हूँ जब व्यूज नहीं आते हैं। इतना कंटेंट, इतना बेहतर, इतना मेहनत करके वीडियो बनाता हूँ और आप लोग का सपोर्ट नहीं मिल पाता है ना, तो बड़ा दिल दुखता है, तो बैठ सा जाता हूँ एकदम। आज तो मैं दोपहर में एकदम शांत सा हो गया था, मैंने कहा अब बस बहुत हो गया। लेकिन फिर देखा एक लड़के का फ़ोन आ जाता है, वो कहता है सर आपकी क्लास जब से हमने देखी है ना, आपकी क्लास जब से देखी है तब से ऐसा लग रहा है कि अब मुझे पढ़ाई करने से कोई नहीं रोक पाएगा। मतलब अजबी बात उसने कर दी। तो मुझे लगा कि शायद मेरी पढ़ाया कहीं कहीं ना कहीं काम तो आ रहा है, इसीलिए मैं फिर से अपने आप को मोटिवेट किया और फिर से वीडियो बनाने पे लग गया। तो आप लोग ही हमारी ताकत हैं, आप लोग ही हमारी सपोर्ट सिस्टम है। अगर आप लोगों ने ही हमारा सपोर्ट सिस्टम हटा दिया तो हम अपने आप ही गिर जाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब।